नमस्कार दोस्तों, दोस्तों हमारे अंत्रिक्स में हर दिन हजारों सितारों में महाविसफोर्ट होता है लेकिन वो प्रत्वी से इतने दूर होते हैं कि उसका हमारी प्रत्वी पर कोई फरक नहीं पड़ता और नहीं उस महाविसफोर्ट को हम मैसूस कर सकते हैं अंत्रिक्स में मुझूद सितारों में होने वाले महाविसफोटों को सुपरनोवा महाविसफोट कहते हैं लेकिन अंत्रिक्स इसे एक खतरनाक और चूंका देने वाला मामला सामने आया है जिससे पूरा वेग्यानिक जगत हैरान हो गया था दरसल ان्त्रिक्स में एक खतरनाक सुपर्णोवा विसफोर्ड हुआ था जिससे की एक तारे का टुकड़ा हमारी प्रत्वी की तरफ आ रहा है तो आएए जानते हैं आज की इस वीडियो में हम अन्त्रिक्स में होने वाले सुपर्णोवा विसफोर्ड की बात करेंगे साथ ये भी जानेंगे कि इस विजफोर्ट से हमारी प्रत्वी को क्या खत्रा है आगे वड़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि इस चैनल की हर अपडेट आप तक पहुंच सके और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों वेग गयनकू का मानना है कि LP 4365 नाम की सितारे का टुकडा है जो की एक बहुत बड़े सितारे के महाविसफोर्ट से निकला है नासा के हरबल टेलिसकोप द्वारा किये गए सर्वे के अनुसार सुपर नोवा का यह टुकडा 32 लाग किलोमेटर क्रती गंटे की रफतार से हमारी आकास गंगा में आ रहा है यह सितारा धर्ती से 2000 प्रकास वर्स दूर था इसलिए हम इस महाविसफोर्ट को प्रत्री पर रहते हुए महसूस नहीं कर पाए विसफोर्ट के तुरंत बाद यह टुकडा आकास गंगा में तेजी से निकल पड़ा था वर्तमान में यह काफी तेज गती से गुंता हुआ हमारी आकास गंगा में पहुँच रहा है इस सुपर्नोवा के टुकडे से होने वाले खत्रे की बात की जाए तो वेग्यानिकों ने इस संबंद में कोई जानकारी नहीं दी है यह टुकडा हमारी आकास गंगा से 2000 प्रकास वर्स दूर है इसलिए सुपर्नोवा के इस टुकडे से होने वाले खत्रे के बारे में अंदाजा नहीं लगाया जा सकता लेकिन जल्दी वेग्यानिक इस बारे में पूरी जानकारी लेकर आएंगे सुपर्नोवा टुकडे के बारे में पूरी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें और जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के ओल नोटिफिकेशन ओन कर लें वीडियो को लाश्ट तक देखने के लिए शुक्रिया सब्सक्राइब करना ना भूले